अग्यार्थी मित्रों अग्यार साइंस केमेष्ट्री नू चेप्टर उश्मा गती सास्त्र जेना जे डबली नीटना कॉंसेट्ट नो आ टेबल टोप लेक्चर थी छे लास्ट लेक्चर इलेके TTL2 जेमा अपडे प्रणाली ना गुण दर्म विशे अभ्यास करेलो जेना अंतर्गत मात्रात्म गुण दर्म, विसिष्ट गुण दर्म, अवस्था विधे औने पत विधे नो अभ्यास करेलो आ उप्रांद आंत्रीकूर्जा अने तेनी लाक्षनिकता विशेपन आपणाय पहास करेलो आ लेक्चर मा एलेके T.T.L. 3 मा आपणे प्रणालीनी आंत्रीकूर्जा मा फिरफार ने लगता टोपिक नो अभ्यास करीशू जेमा आपणे कारियांने उष्मा नो अभ्यास करीशू उप्रांद कारियांने उष्मा ना एकमोवच्चे आंत्रीक सबंध ने जानीशू तो सरू करिये सउथी पेलू टाइटल छे प्रणालीनी आंत्रीकूर्जा मा फिरफार विद्यार्थी मित्रो लास्ट लेक्चर मा पण आपणे आ विधान आपणे नोदेलू के प्रणाली ने आंत्री कुर्जामा बे पथ विधेयो द्वाराज फेरफार करी शकाई छे अने ए जे बे पथ विधेयो छे एक कारिया अने उश्मा छे अहीं आपणे आ प्रकारे स्पष्टी करण करियू छे के कारिया द्वारा प्रणाली ने आंत्री कुर्जामा कै रिते फेरफार करी शकाई छे तो प्रणाली उपर कारिया करी ने अथ्वा प्रणाली द्वारा कारिया थवा थी प्रणाली ने आंत्री कुर्जामा फेरफार अपने आ बाबत ने अहीं द्यानमा राखी सु कि प्रणाली उपर कारिया करवा मावे क्यारे कारिया डबल्यूनू मुल्य धन अशे, प्रणाली द्वारा कारिया थसे तो कारिया डबल्यूनू मुल्य रून अशे, एकले आपने कौंसमा ए बाबत ने अहीं सरुवात्थी ज स्पष्ट करी देए छे अने आथ हीरी नी अंदर वारमवार प्रणाली उपपर के प्रणाली द्वारा थता कारिय माटे डबल्यू ना मुल्याने धन के रून लेवानी बाबत ए नोंधाती रह शे एज रिते उश्मा उश्मानो सिंबोल क्यू स्मोल क्यू छे प्रणाली मा उश्मा उमेरीने पन प्रणाली नी आंत्रीकुर्जामा फिरफार करी शकाई छे एज रिते प्रणाली मा थी उश्मा दूर करवा मा आउसे, तो क्योंनू मुल्य रून अशे? एकले फरीथी प्रणाली मा उस्मा उमेरी ने प्रणाली नी आंत्रीकुर्जा मा फिरफार करी शकाए, प्रणाली मा थी उस्मा दूर करी ने प्रणाली नी आंत्रीकुर्जा मा फिरफार करी शकाए, अहीं क्यारे धन लेवा और क्यारे रून लेवा ए बावत ने खास ध्यान मा रागफी जडरूरी छे हवे आपड़े कारिय जे पथ विधेई छे कि जेना ड़ा आंत्रीकूरजा मा फिर फार्द करी सखाई छे ये कारिया विशे आपड़े विश्त्रूत मा हीती लईशू उश्मा गतिकी कारिया बे प्रकारना चे विद्यार्थे मित्रों कारिया नी व्याख्या तो ए तमे जानोच छो के पदार्थ पर कोई बिंदु ये बढ़ लगाडवा मा आवे अने ए बिंदु ए बढ़नी दिसामा ए स्थानन तर करे तो कारिया थयू कहवाई तो उश्मा गति सास्त्र मा आपने कारिया नो अभ्यास करवो छे डबल्यू विद्धूत बराबर NFE cell विद्यारती मित्रों जे प्रणाली मा आयनो वच्चे प्रक्रिया थती होई एटले के आयनो वच्चे नी प्रक्रिया थी इलेक्ट्रोन नी आपले थवा प्रक्रिया थती होई तो इलेक्ट्रोन नी आपले थवानी जे प्रक्रिया छे एना द्वारा ए विद्धूत कारिया मली शके छे डबल्यू विद्धूत बराबर एन एफ ई सेल सुत्र याद राखु जरूरी छे आपने पणिणाम नमबर एक आप्यू छे जा एन ए विज राशाणीक प्रक्रिया दर्म्यान आपले थती इलेक्ट्रोन संख्या छे एफ फेराडे अचलांग छे जेनू मुल्य चन्नू 500 कुलम छे आम तो एनू वास्तविक मुल्य चन्नू 480 कुलम छे परंतु गणत्री माटे छन्नू 500 कुलम लेवाम आवे छे इसल एटले कोस पोटेंशल विद्यार्थिमित्रो जे प्रणाली मा आयनो वच्चे प्रक्रिया थाए अने इलेक्ट्रोन नी आपले बाहिय परिपत मारपते थाए ए प्रणाली जे छे एने वीज रासानी कोस के वाम आवे छे अने ए कोस नो पोटेंशल एने ए सेल के वाम आवे छे जेनू एकम ए वल्ट छे तो अहीं तमे आ एकमोंने लागू पार्षो तो एन एटले संख्या छे जेनो कोई एकम नहोए पण एफ जेनो एकम छे कुलम आने ए सेल जेनो एकम छे वल्ट एटले विद्धूत कारिया नो एकम थसे कुलम इंटू वल्ट परन्तु कुलम इंटू वल्ट जे छे एने जूल केहवा मावे छे आम विद्धूत कारिया माटे एकम कुलम इंटू वल्ट एटले के जूल एवो बिजी रिते विचारी तो 1 कुलम इंटु वर्ड बराबर 1 जूल एवी रिते वर एने विचारीशू बिजानमरे छे यांत्रिक कारिया विद्यार्धिमित्रों यांत्रिक कारिया जे छे एनो अभ्यास एक खुब डिटेल मा छे अथवा तो खुब अज वधू छे कानके विद्दुत कारिया विचे इनो अभ्यास जे छे ए बार साइन्स नी अंदर विद्दुत रशाइन नाम नु चेप्टर छे, एनी अन्दर पन एनो अभ्यासा आव छे, उही अपने यांत्रिक कारियाने सवीसेस द्यानमा लेवू जरूरी छे यांत्रिक कार्यानु मुल्य दबाण ने कदना गुणाकार जेटलू होई छे, आ बाबत नी माहिती ए द्रव्यद अवस्था नामनू चेप्टर, जेमा वायु अवस्था, अने एना माटे आपणे PvE is equal to NrT समीकरण ने जह ध्यन्मा लिधेलू छे, जेने आपणे आधर्श कारिय दर्ष दर्ष आवे एक ज ses आवे छे आपड़े खुब सारी रिते समझेला अणे आ वाइव चर्क दक है आर ना विविध मुल्यों औने एकमों जे छे एफक्तने नाम फ़ीद स्वरूप ने बदलायग छै एतले त्याँ ते अपले जानिए छीए के db MAR ने कदनो गुणा कार् यह कारिया उप्शा छै यांत्रीक उस्ता कारिय जेंए और छेतलर पनger अप्रमाने केट आप्रमाने कार्या बडाबर द्वान केचल्ने आपने आरीते लख्यू छे कारिया माटे W, दबान माटे P, अने कद माटे V, एले W बराबर P गुणिया V, आ विधान खुब बगत्यानू छे, परन्तु वायूरू प्रणाली माटे अचल दबाने प्रणाली ना कदमा फेरफार थतो होवा थी, फरिथी वायूरू प्रणाली अचल दबाने प्रणाली ना कदमा फेरफार थतो होवा थी, जे यांत्रिक कारिया छे, ए यांत्रिक कारिया ने आप्रकारे दर्शावू, पड़े कारिया बराबर दबान गुणिया कदनो फेरफार, जे आपने इन्या फक्त कद लगता था, ए वास्तो माँ कदनो फेरफा थसे तो अने तोज एने अनुरूप कारिया मल शे जेने आपणे सिंबोल मा आरीते दर्शाइवी छे कारिया माटे W दबाण माटे तो जे P छे एज पन कदनो फेर फार छे एने डिल्टा V ए प्रमाने दर्शाव पड़े अने डिल्टा V माटे आपणे आपणे अनुक्रमे प्रणाली ना प्रारंभिक अने अंतिम कद छे विध्यार्थिमित्रों कोई पन स्थाने आपणे अंतिम माइनस प्रारंभिक जेनीस पष्टता ए आपणे अगावना टीटील लेक्चर माँ पन करी चुक्या छिए के उश्मागती सास्त्रना अभ्यास मा अथ्वा अन्यकोई पन स्थाने जहापण डेल्टा नो उप्योगावसे त्या आपणे अंतिम माइनस प्रारंभिक एना संदर माज तफावतने विचारिशू एटले ही लख्यू छे विवन तो ए प्रणालीनू प्रारंभिक कद छे विटू ए प्रणालीनू अंतिम कद छ पैणाम बे माटे नीचे मुझबनी बे शक्यता हो छे पैली शक्यताने केपिटल ही करीने दर्शावी छे जो प्रक्रम दर्म्यान प्रणालीनू कद वदे आपणे यहीं लख्यू छे वायोरू प्रणाली माटे अचल दबाने प्रणालीना कद मा फेरफार थाए अवे कद वदे तो प्रारंबि कद वीवन एशाप एक्षे अंतिम कद वीटु मोटु होए यहीं वीटुले ग्रेटर थें वीवन थासे असे तफ़ावत माटे वीवनाटे वीवनना डावी बाजु लाविह इसले माइनस वीवन माईनस ग्रेटर थें 0 यहाँ धन थासे तो विद्यार दिमित्रो आ विधान ने खास ध्यान मा रागजों के अचल दबाने प्रक्रम दर्मयान प्रणाली नुकद वधतु होई तो प्रणाली द्वाराकारिय थयु तेम कहवाई। फरीथी विधान रिपीट करू छू अचल दबाने प्रक्रम दर्म्यान प्रणाली नू कद वद्तू होई तो प्रणाली द्वारा कारिय थयू तेम कहवाए विध्यार दिमित्रो आ विधान ए नवू नथी NCRT पाठ्य पुष्टक ना अभ्यास मा पण आ विधान आवेलू जू छे एटले फरीथी आपणे आना उपर फोकसिंग करी शू तो प्रणाली द्वारा कारिय थयू तेम कहवाए अने जो प्रणाली द्वारा कारिय थयू होए आपणे लख्यू छे प्रणाली द्वारा कारिय थयू होए तो W नु मुल्य रून आवे एटले लख्यू छे आज थिती मा कारिय नू मुल्य रून थसे माटे W बराबर माइनस P डेल्टावी आपणे जे या W बराबर P डेल् जरूरी छे एज रिते सक्यता बीजी जिने आपडे कैपिटल बी तरीके दर्शावी छे जो प्रक्रम दर्मेन प्रणाली नू कद खटे जो प्रणाली नू कद खटे तो प्रारम भिक कद मोटू होए अंतिम कद नानू होए एटले वीट्टू लेस धेन वीवन थसे तफाव मैं आगल जे विधान अपडे बुल्या एज प्रकारनू विधान ही रिपीट करू छू अचल्डबाने प्रक्रम दर्म्यान प्रणाली नू कद खटे तो प्रणाली उपर कारिय थयू तेम कहवाई अगल नू विधान अतू अचल्डबाने प्रणाली नू कद वधतू कारीय थयुक्त्यें कहें तोपन W बराबर माइनस P डेल्टा वीज थसे अने कद घटे तोपन W बराबर माइनस P डेल्टा वीज थसे अर्थ के कोईपन संजोगों मा यांत्रिक कार्य W बराबर माइनस P डेल्टा वीज थसे यांत्रिक कार्याना संदर्मा उश्मा गती शास्त्रानों प्रथमनियम, इद्यार्थी मित्रों आम तो उश्मा गती शास्त्राना प्रथमनियमने सत्तावर रित्या तमें NCRT पाठे पुष्टक मां भणी चुक्या छो, एकले आपड़े एना संग्न्यात्म गत्वातो एना गानितिक स्वरुप्थी शरु किकके यांत्रिक कारिया ना संदर्मा वाद थे छे, तो अपने आपड़े एपड़ए करी शके, तो डेल्टा यू बराबर क्यू मांї налis p डेल्टा गिश्यू पर नभोगियू आपणे पढ़े विधांवाबर त्रोंट breakthrough श्क्यो quis्यू चरु आप परिणाम नम्बर 3 ने यांत्रिक कार्याना संदर्मा उष्मा गती सास्त्र ना प्रथम नियमनु स्वरूप कहे छे विद्यार्थे मित्रो आ परिणाम नम्बर 3 एने पन याद राखू जरूरी छे कारण के एना उप्योग थतो होई तेवा पन MCQ पूछाई चुक्या छे वि बे पथ विदे एक कार्य अनिक उष्मा जेना द्वारा यांत्रिक उर्जा एटले आंत्रिक उर्जा यू इमा फिर फार माटे विचार करता था तो उष्मा ने आपड़े आगल जुईली ये उष्मा ते उर्जानू जथ्थात्मक निरूपण छे उर्जानू जथ्थात्मक निरूपण छे अनेर तेने बोम केलोरी मीटर वड़े सामनी रित्या अपड़े मापताओ ये छे तापमान ना तफावत ने लिधे प्रणाली औने परियावर्ण वच्चे उष्मानो प्रवाह सर जाई छे विध्यार्थी मित्रो ज्यारे प्रणाली औने परियावर्णना तापमान मा तफावत होय जारे ए तापमान्य समान करवा माटे उष्मानी आपले थती होई छे अन्य ए जे उष्मानी आपले छे ए वास्तोमा उष्मानों प्रवाह छे ए प्रमाने आपने समझी शक्ये समान्य रिते उष्मानों एकम कैलरी छे तेमाज मोटा जथ्था माँ तेने किलो कैलरी एकम मां दर्शावाई छे आपने परीचे छे उष्माने कैलरी एकम थी दर्शावाई छे अन्य जो खुब मोटा जथ्था नी उष्मानी उष्मानों किलो कैलरी एकम पण वप्रात होई आपने यहां कैलरी एकम नी व्याख्या दर्शा वेली छे, एक ग्राम सुद्ध पाणी ना तापमन मा एक आउंस सेल्सियस नो वधारो करवा माटे जरूरी उरुष्माना जाथानी एक कैलरी काहे छे, विद्यार्थी मित्रों, यहां एक आउंस सेल्सियस अथवा एक कैल्व मालो, कोई फरक पड़तो, नथी, आपने यहां आप्रमाने समझी शक्ये छे, खुब ध्यान्थी समझी लेवू जरूरी छे, आपने धारो के प्रारंभिक तापमान 10 अउंस सेल्सियस छे, तो यहने कैल्वीन माँ आपने विचारिये, तो कैल्वीन माँ एक तापमान बस् क्लिटन एक तो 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 तेरेकरीज, एकले बस्सो त्यासी केल्वीन थासे, अन्तिम तापमान माँ धारो के हूं वी समझी सेल्सियस वी जरू जोगों, एकले दसाम सेल्सियस नो वधारो थे तो आमय आपन 113 Kelvin हुआ थासे 10 Celsius नोangan थावुआ ऐँ यहा थावत भ़़स लईस तो पंब 10 Kelvin नोट थावुआ थावुआ मांते चलुआ बेन पमठने थावालईस पंब Wiz चिंडश्पम खिलЖा था नधी । ist तफावत माटे अनसेल्सियस अने केल्विन मुल्य हम्मेसा समान रहशे, ए बाबत ने आपने ध्यानमा राखीशू, एडिले व्याक्ख्याना सब्दो जेछे, कि 1 ग्राम सुद्ध पाणीना तापमान माँ एक अनसेल्सियस नो वधारो करवा माटे, एव आपने लखी शक्क जरूरी उश्माना जठ्था ने एक क्यालरी कहे छे। कारिया ने उश्माना एकम वच्चे ना सबंधो। सामने ते एक न्यूटन इन्टू मीटर बराबर एक चुल। विद्यात्यमित्रों कारिय तो कारिय नी व्याख्या प्रमाणे कारियनू सुत्र अने ए सुत्र प्रमाणे नो आ एकम। आम तो फिजिक्स नो टोपिक छे। परन्तु आपणे खुब सरल ताथी एने समझी शक्किये छिए। आ प्रमाणे कारिय बराबर बढ गुण्या स्थानांतर। बढ नो एकम छे न्यूटन स्थानांतर नो एकम छे मीटर। जो आपणे MKS, CGS ए प्रमाणे वीचारिये तो आ MKS एकम हो छे। न्यूटन इन्टु मीटर नेज एक जूल तरीके लेवामा आवे छे। एटले आपणे कारिय उर्जाना एकम तरीके एक न्यूटन इन्टु मीटर बराबर एक जूल एवु लखे शक्ये। हवे एक जूल बराबर दसनी साथ घात अर्ग एवु आपणे कही शक्ये। तो वास्तव माँ एक न्यूटन अन्य आ एक मीटर छे। तो एक न्यूटन इतले दसनी 5 घात पास्कल छे। गुनिया 1 मीटर इतले दसनी 2 घात सेंटी मीटर छे। 10 नी 7 तो 5 ने 2 साथ पास्कल गुनिया सेंटी मीटर तो ंयर्ग कहवाई छे। आम जोईए तो आ न्यूटन इंटु मिटर ए MKS पद्धती प्रमाने विचारिये, तो पासकल इंटु सेंटी मिटर ए CgS एकम पद्धती प्रमाने थसे, एटले एक जुल बराबर 10 नी साथ खात अर्ग एरीते थसे, एटले अहीं आपडे एक न्यूटन इंट हूमिटर बर 1 Joule બરાબર 10 ની 7 ખાતર્ગ બરાબર 0.249 કેલરી આને 0.24 કેલરી પણ કહી શક્ય છે તેથી 1 કેલરી બરાબર 4.184 જૂલ કારણ કે 1 Joule બરાબર 0.249 કેલરી હે તો 1 કેલરી બરાબર 1 ભાગ્ય 0.249 જૂલ થસે એક ભાગ્ય 0.249 એનો જાબ આઉશે 4.184 એટલે 1 કેલરી બરાબર 4.184 જૂલ જેને નીરલી આપણ 4.2 જૂલ પણ કહી શકીય વિતુત કાર્યાના સંદર્ભમાં 1 કુલ્મ ઇન્ટુ વરડ બરાબર 1 જૂલ બરાબર 0.249 જેને આપણે નીરલી 0.24 પણ લખી શ બરાબર 101.3 જુલ થસે બરાબર 24.206 કેલરી થસે જુલ ને અરગમાં વિચારીએ તો ગુણ્યા દસની 7 ખાત અરગ થસે એટલે 101.3 ગુણ્યા દસની 7 ખાત અર્ગ સરખામણી કરીએ છીએ તો એક લીટર ઇન્ટુ વાતાવણ એ સૌથી મોટુ એકમ અથવા સૌથી મોટુ મૂળ્ય દર્શાવતો એકમ છે કેલરી એનાથી ઓછુ મૂળ્ય દર્શાવતો એકમ છે જુલ એન આપણે જે યાંત્રીક કારીય જે છે એટલે કદ ફેર્ફાર સાથે સંકળાએલુ કારીય એયાંત્રીક કારીય ના વીસ્ત્રણ વીસ્ત્રણ કેતા પ્રસ્ત્રણ તો જો આદરસ્વાય નું સંતાપી પ્રત્ત્રણ થતુઓ એતલે સુત્રમાં કોઈ ફેરફાર નથી તો w બરાબર માઈનસ 2.303 ન આર્તી લોગ વીટુ બાઈ વીવન આને પણે પેણામ નંબર એક આપી છે વીવન અને વીટુ એ અનુક્રમે પ્રારંભીક અને અંતીમ ક અને પીવન ના છેદમાં પીટુ ને લઈજીએ તો પીવન અને પીટુ બરાબર વીટુ બરાબર વીવન થશે એત્લે અને પીટુ બરાબર પીટુ લખી શકીએ તો પરિણામ 1 નીચે મુજબ થસે કાર્યા w બરાબર મેનસ nRT ln V2 બાય V1 ને બળલે P1 બાય P2 બરાબર મેનસ 2.303 nRT લોગ T1 બાય P2 આપણામ 2 છે વિદ્યાર્તી મીત્રો અહીં આપણે ફરીથી એ સ્પશ્કતા કરીરેયા છીએ કે અહીં વિસ્ત્રણ થાય છે વિસ્ત્રણ થસે એટલે કદ વદ સે તો લખીં છે અહીં વિસ્ત્રણ લે લીથે પ્રણાલી નું કદ વદ શે વિસ્ત્રણ લે લીદે જો પ્રણાલી નું કદ વદ શે તો પ્રણાલી દ્વારા કારીય થયું ઇમ ગણાશે અને પઈણામે કારીયનું મુલ્ય રૂણ મળશે એટલે આપણને જે પણ મુલ્ય અંયા દરશાવીલા છે યે બધા મુલ્યો રૂણ છે બીજા નંબરે છે આદરશવાયુનું સમ તાપી પ્રતિ વર્તિ સંકોચન તો વધ્યાર્તિ મીત્રો આનો આજ અભ્યાસ ઈયાં વિસતરણ છે ઈયાં સંકોચન છે વિસ્તરણ થાય તો પ્રણાલી નું કદ વધે અને કાર્યાનું મુલ્ય રૂણ મળે તો આપણે જોઈલીએ આદરસવાયવનું સંતાપી પ્રતિવર્તી સંકોચન કાર્ય ડબલ્યું બરાબર નાટી એલે મળે બરાબર કરીને સેન 2.303 નાટી લોગ વીટુ બાય વીવન અહ્યા માઈનસ છે અહ્યા માઈનસ નથી દબાણ ના સંદર્માં આપણે કણ્વર્ટ કરીએ તો આ પઈનાં 2 છે એના જેવુંજ પઈનાં પણ્તું માઈનસ છે તાપી અપ્રતિવર્તી વિષ્ત્રણ વધ્યાર્તી મિત્રો આજે સમતાપી અપ્રતિવર્તી વિષ્ત્રણ કિદુ છે તો સ્વાભાવીક છે એ બે પ્રકાર ના છે એક સુન્યાવકાસ માં વિષત્રણ થાય અને બાહીય દબાણ પ અચળ જોય એટલે દબાણ p સુન્ય થસે અને દબાણ p સુન્ય હોય તો કાર્યા w બરાબર p ઇન્ટુ ડેલ્ટા v મું જબ w પણ સુન્ય થસે એટલે આપણે યાદ રાખીશું કે સુન્યાં કાસમાં આદર સ્વાયુનું આ પ્રતિ વરતિ કે પ્રતિ કે પ્રતિ કોઈ પણ પ્રકારનું વિસ્તરણ થાય તો કાર્યાનું મુલ્ય હમેસા જેને પેનામ નંબર 6 કી દેલુ છે ચોથા નંબરે છે આદરસવાનું સમોસમી પ્રતિ વરતિ વિસતરણ તો જો यह नुशुत्र W बराबर C V इन्टु डिल्टा T जा डिल्टा T is equal to T2 minus T1 T1 ए प्रारंभिक ताप मांचे T2 ए अंतिम ताप मांचे C V ए अचल कदे उस्माक्षम्ता छे इद्यार्थी मित्रो अत्यार उस्माक्षम्ता सुँछे एने आपड़े नथी समत्ता उस्माक्षम्ता विशे नों अभ्यास NCRT बोड लेवले तमें करी चुक्या छो परन्तु तेम चता आपड़े उस्माक्षम्ता विशे आगलना लेक्चरों मां अभ्यास करी शू उपरांद एक मोल आदर्स्वायू माटे यहां आदर्स्वायू नाज रस्णल संकोचन विशे निवाद छे एक मोल आदर्स्वायू माटे W बराबर R अपोन गेमा माइनस 1 कौंसमा T2 माइनस T1 एटले के डेल्टा T अभ यां गेमा सू छे तो गेमा नू स्वरूपा आछे ज्यां गेमा बराबर Cp अपोन Cv SP तो अचल दबाणे उसमाक्षमता छे इद्यार्थि मेतर्孔 Party V केता कद अचल पी केता दबाण अचल C उसमाक्षमतानो सिंबोल छे इतले आने CV ने अचल कदे उसमाक्षमता अने CP ने अचल दबाणे उसमाक्षमता तरीके दर्साविशू तेमच si p अने cv ना गुण ओत्तर ने गेमा तरीके दर्सावीशु त्यार बाद पाँचमा नम्बरे छे आधर्स्वायूनू समोशमी औ प्रती वर्थी विस्त्रण होय त्यारे कारिय डबल्यु बराबर माइनस P गुण्या आर कौंसमा P1 इन्टू T2 माइनस T1 इन्टू P2 अपोन P1 P2 विद्यार्थी मित्रो आ पढ़िणामने पढ़िणाम नमबर 9 कि देलू छे जा P ए बाहिय अचल दबाण छे एटले के वायू पात्र मा थी वायू नू बाहिय वात्तावरण मा विस्त्रण थाए तो ए स्थिती मा बाहिय वात्तावरण नू जे अचल दबाण छे ए बाहिय अचल दबाण छे P1 ए विस्त्रण पहलानू वायू पात्रण दबाण छे विद्यार्थी मित्रों आपड़े याद राखीशू के अहीं कोईपण ताप मान छे यह मेशा निर्पेक्स ताप मान छे एडले के केलवीन ताप मान छे एकलवीन ताप मान नेज आपड़े आ सुत्रमा लागू पाड़ी शक्ये छीए विद्यार्थी मित्रों जो तमने आप वीडियो लेक्चर गम्यों होए तो लाइक आप जो शेर करजो अने सब्सक्राइब पन करजो अगावन लेक्चर नू रीजन अने पाठ्य पुस्तक नू वांचन करता रेजो आ लेक्चर अंगे कोईपण डिफिकल्टी होए तो मने व वोट्सअप करी शकाए आभार फरी मलेशू नवा वीडियो लेक्चर मां